Hello and welcome to Utkarsh classes. आज जो है हम लोग का नोटिफिकेशन आ चुका है MH-CET का। महाराष्ट्र के जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है उसके बारे में काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे। लैंडिंग पेज पहले ही आ चुका था, उसकी इंफॉर्मेशन हमने दी थी। अब क्या है कि नोटिफिकेशन पूरी तरीके से आउट हो चुका है। तो देखिए, सबसे पहले जब आप नोटिफिकेशन वाले लिंक पे अप्लाई करेंगे तो वहां पे आपको एक ऐसा लैंडिंग पेज मिलेगा। ऐसा क्या है आपका लैंडिंग पेज, अभी हो सकता है आपको दिख ना रहा हो, इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। ऐसा एक दिखेगा। आप अगर रजिस्टर करना चाहें तो यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद रजिस्टर कर सकते हैं। उससे पहले कुछ जानकारी है वो आप देख लीजिए कि हमारा जो एग्जाम होगा, एग्जाम होगा ये सीबीटी होगा। कैसा होगा? सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, इसको सीबीटी कहते हैं। काफी बच्चे होंगे जो पहली बार ये एग्जाम दे रहे होंगे, तो जब आप फॉर्म फिल कर लेंगे तो आपको मॉक टेस्ट की व्यवस्था मिलेगी MH-CET की तरफ से। मॉक टेस्ट देने का मौका मिलेगा MH-CET की तरफ से। जब आप नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो आपको पता पड़ेगा। इंपॉर्टेंट डेट्स क्या क्या है। स्टार्ट हो रहा है हमारा फॉर्म, स्टार्ट कब से हुआ है? नाइनटीन्थ मार्च से, नाइनटीन्थ मार्च 2022। और एंड डेट कब की है, बहुत इंपॉर्टेंट है एंड डेट। यहां पे क्लैट और आईलेट जितना बहुत ज्यादा टाइम नहीं मिला है, यहां पे सिर्फ 7 अप्रैल तक की, 7 अप्रैल तक का टाइम मिला है, बहुत ज्यादा टाइम नहीं है। जिनको भी भरना है फटाफट फॉर्म भर लेंगे, ठीक है। उसके अलावा जो आपका एग्जाम होगा, एग्जाम कब होने वाला है? एग्जाम होगा आपका दो डेट्स पे, दो में से किसी एक डेट पे होगा, या तो सेवनटीन्थ मई को होगा या फिर एटीन्थ मई को होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, जितने कंप्यूटर्स अवेलेबल होंगे उतने ही एग्जाम हो पाएंगे, इसलिए अलग-अलग शिफ्ट में एग्जाम होने वाले हैं। आपका जब एडमिट कार्ड आएगा तो आपको पता पड़ेगा कि एग्जाम 17 को है या 18 को है। सेवनटीन्थ और एटीन्थ मई को एग्जाम होने वाला है। इन दोनों में से किसी एक दिन आपका एग्जाम हो जाएगा। ध्यान रखना है, एडमिट कार्ड को बहुत अच्छे से पढ़ना है। ये इंफॉर्मेशन हमारे पास में है। अब कुछ चीजें ध्यान रखनी है। सीबीटी जो होता है ये आपका MH-CET वाला आईबीपीएस करवाता है, ठीक है। तो अगर आपने पहले दे रखा है एग्जाम तो आपको पता होगा, अदरवाइज बहुत ज्यादा इस इंफॉर्मेशन की जरूरत नहीं है, पर आपको पता होना चाहिए कि आईबीपीएस करवाता है। जब आप रजिस्ट्रेशन के बाद में आगे जाते हैं तो आपको ऐसा कुछ मिलता है, इसका भी लिंक प्रोवाइड करवा देंगे। सिर्फ आपको देखने में पता रहे कि कैसे फॉर्म भरना है, और यहां पे आपको दिख जाएगा कि 5 ईयर लॉ का जो एग्जाम है MH-CET का वो कैसे होने वाला है, कहां पे आपको लिंक है वहां पे क्लिक करना है। उससे आगे आप बढ़ेंगे तो आपको यहां पे एक चेक बॉक्स मिलेगा और इंस्ट्रक्शन दिखेंगे। इंस्ट्रक्शन बेसिक इंस्ट्रक्शंस है, बहुत ज्यादा इसके ऊपर ध्यान नहीं देना है। यहाँ चेक बॉक्स पे टिक करना है और I accept पे क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। फिर उसके बाद जाके आप ऐसा फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे इस फॉर्म के अंदर आप अपने क्रेडेंशियल्स डाल सकते हैं, नाम क्या है क्या नहीं है। ध्यान रखें कि आपके पास में इंग्लिश, इंग्लिश और अगर हमारा कोई दोस्त, अगर हमारा कोई स्टूडेंट महाराष्ट्र से है तो उसे मराठी में भी, मराठी में भी पेपर देने को मिलेगा। चूंकि ये महाराष्ट्र का एंट्रेंस टेस्ट है इसलिए मराठी भाषा को भी यहाँ पे इंपॉर्टेंस है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। हालांकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, इंग्लिश के अंदर सारे के सारे इंस्ट्रक्शन, सारे के सारे क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। चलिए अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, कोई भी चेंज नहीं है, पुराने पेपर में से कोई भी चेंज नहीं है, नो चेंजेस। अगर आपने पुरानी वीडियो देखी है MHCET के सिलेबस वाली तो आपको पता पड़ेगा कि ये सारी चीजें हम लोगों ने पहले भी देख रखी है। लीगल रीजनिंग के अंदर 40 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, जनरल नॉलेज के अंदर 30 मार्क्स के, लॉजिकल रीजनिंग में अगेन 40 मार्क्स, इंग्लिश 30 मार्क्स का होगा और मैथ्स होगा आपका 10 मार्क्स का। मैथ्स कितना? 10th तक का। इसको हम लोग कह सकते हैं एलिमेंट्री मैथ्स है। क्लैट से थोड़ा डिफरेंट होगा, क्लैट में सिर्फ एक चैप्टर आता है, डीआई आता है। यहाँ पे आपका बेसिक मैथ्स जो है वो पूरा का पूरा आएगा, पर सिर्फ 10 मार्क्स का है, ध्यान रहे। इंग्लिश के अंदर आपका आरसी भी आएगा, ग्रामर भी आएगा, वोकैब भी आएगा, तीनों को ध्यान रखना है। लॉजिकल रीजनिंग के अंदर आपका वर्बल रीजनिंग भी आएगा और एनालिटिकल रीजनिंग भी आएगा, ध्यान रखना है। वर्बल रीजनिंग और एनालिटिकल रीजनिंग दोनों आएगा। जीके के अंदर <clears throat> static भी आएगा, स्टैटिक भी आएगा और करंट अफेयर्स भी आएगा, ध्यान रखना है। स्टैटिक भी आएगा, करंट अफेयर्स भी आएगा, पर स्टैटिक हम लोग जितना देख रहे हैं पिछले कुछ सालों के अंदर स्टैटिक बहुत कम आता है, बहुत ही मिनिमम आता है। और यहां पे आपका legal GK, legal GK plus principal fact वाले जो क्वेश्चन होते हैं, प्रिंसिपल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, ये भी आएंगे। प्रिंसिपल फैक्ट वाले जो क्वेश्चन, जो पुराने क्लैट के पैटर्न के क्वेश्चन है, उसके भी आने के प्रॉपर चांसेस है। टोटल आपका 150 मार्क्स का, 150 मार्क्स का एग्जाम होगा, 2 आवर का एग्जाम होगा। टाइम को लेके कोई चिंता नहीं है, क्लैट की तरह, आईलेट की तरह टाइम को लेके कोई चिंता नहीं है। 2 आवर का पेपर आप लोग आसानी से कर सकते हैं। एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, कैसे होंगे? एमसीक्यू होंगे और हर क्वेश्चन को एक मार्क्स दिया हुआ है, हर क्वेश्चन को एक मार्क्स दिया हुआ है। ध्यान रखेंगे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नो नेगेटिव मार्किंग। सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है, नो नेगेटिव मार्किंग। बाकी एग्जाम्स की तरह नेगेटिव मार्किंग नहीं है, स्टार कर लीजिए, ध्यान रखना है आपको। चलिए आगे देखते हैं लीगल एप्टीट्यूड के अंदर क्या-क्या होने वाला है। अभी हमने बताया, इन सबको पूरा पढ़ लीजिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा आपको जो प्रिंसिपल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, प्रिंसिपल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस, ये जरूर पढ़ने हैं। ये कहां से मिलेंगे? ये प्रीवियस ईयर क्लैट पेपर से मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर का जो क्लैट और आईलेट का पेपर है, इनसे आपको मिल जाएंगे, आराम से पढ़ के जाएंगे, बिल्कुल एकदम उसमें से क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा लीगल जीके भी आएगी, लीगल जीके भी आएगी। नेक्स्ट देखिए, जनरल नॉलेज के अंदर ये सारे सब्जेक्ट के नाम दे दिए हैं। करंट अफेयर्स के अलावा स्टैटिक भी आएंगे। जैसा कि अभी मैंने बताया स्टैटिक से बहुत कम क्वेश्चंस आते हैं, पर चूंकि यहां पे दे रखा है, सिलेबस के अंदर दे रखा है, तो आपके पास में ऑप्शन है कि आप इसे पढ़ के जाएं। अगर आपको लगता है कि टाइम बहुत कम है तो छोड़ सकते हैं, स्टैटिक के पीछे बाकी सब्जेक्ट्स को खराब नहीं करेंगे। ध्यान दीजिए, अगला लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग दोनों आएगा, लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग दोनों आएगा। कुछ चैप्टर्स के यहाँ पे, टॉपिक्स के यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, सिंपली याद रखना है एल आर प्लस ए आर, जिसे कि क्रिटिकल रीजनिंग सी आर भी कहते हैं, सब आने वाला है। क्लैट में सिर्फ क्रिटिकल रीजनिंग आता है, MH-CET में अभी भी सब कुछ आ रहा है। नेक्स्ट देखिए इंग्लिश के अंदर क्या है, ये आपका वोकैब वाला पार्ट है। उसके अलावा ध्यान रखेंगे कॉम्प्रिहेंशन आएगा, कॉम्प्रिहेंशन आएगा जिसे कि आरसी कहते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। वोकैब आएगा, वोकैबुलरी काफी अच्छे से आती है, और ग्रामर भी आएगा, ये भी ध्यान रखना है। ग्रामर जो हम लोगों का, अ, क्लैट के अंदर नहीं आता है वो यहाँ पे आएगा, ध्यान रखेंगे। लास्ट देखिए मैथमेटिकल एप्टीट्यूड, इस पे एलिमेंट्री मैथ्स आएगी, एलिमेंट्री मैथ्स आएगी, ध्यान रखेंगे, एलिमेंट्री मैथ्स यहाँ पे आएगी। और 10 मार्क्स का है, बहुत ज्यादा यहाँ पे टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। आपको बेसिक अगर मैथ्स की नॉलेज है तो काम चल जाएगा, अलग से कुछ भी एक्स्ट्रा एफर्ट डालने की जरूरत नहीं है। पेपर बहुत आसान होता है। अब देखिए हमारे पास में 5 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। पहला point, the question will be objective multiple choice question with 4 options. MCQ होगा, सारे के सारे एमसीक्यू है, कहीं पे भी लिखना नहीं है कुछ भी। और इसके 4 ऑप्शन होंगे, 4 ऑप्शंस होंगे। नेक्स्ट है there is no negative marking. ध्यान रखना है, नो नेगेटिव मार्किंग का मतलब है कि आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, छोड़ना कोई भी नहीं है। नेक्स्ट है the time allotted is 2 hours, that is 120 minutes, 2 घंटा टाइम दिया हुआ है। The question will be in English and Marathi. Question English और मराठी में होंगे। अगर आपको मराठी नहीं आती तो भी चिंता नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन इंग्लिश में दिए गए होंगे। नेक्स्ट है हमारा the mock test link for the practice will be provided for the candidate to prepare themselves for online टेस्ट। ऑनलाइन टेस्ट के लिए काफी बच्चे जो हैं वो पहली बार सीबीटी एग्जाम देते हैं, तो उनकी तैयारी के लिए MH-CET क्या करता है, मॉक टेस्ट भी देता है। तो आपको रजिस्ट्रेशन के बाद में मॉक टेस्ट भी मिलेगा। कैसे क्वेश्चन आते हैं और उन्हें कैसे अटेम्प्ट करना है वो हमें इस मॉक टेस्ट से पता पड़ेगा, तो जरूर दें। इतनी ही इंफॉर्मेशन हमारे पास में है, इसके अलावा कोई इंफॉर्मेशन आती है तो आपको जरूर बताया जाएगा। फॉर्म भरने में देरी बिल्कुल ना करें, लास्ट डेट का वेट बिल्कुल ना करें, क्योंकि MH-CET की वेबसाइट पे, सीईटी सेल की वेबसाइट के ऊपर बहुत ज्यादा लास्ट में लोड आ जाता है, क्योंकि सिर्फ लॉ के यहाँ पे फॉर्म नहीं भरे जाते हैं, मैनेजमेंट के, मेडिकल के, इंजीनियरिंग के, बीएड के, सबके फॉर्म भरे जाते हैं, तो वेबसाइट पर लोड बहुत ज्यादा हो जाएगा। टाइम जैसे ही आपको मिलता है वैसे ही फॉर्म भरें, देरी बिल्कुल भी ना करें। Thank you so much. नई इंफॉर्मेशन के साथ में फिर मिलते हैं आपसे। जय हिंद, शुक्रिया, धन्यवाद।